जैसे ही आप नेतरहाट आएंगे आपको ये दिखेगा मैं, और आपको नेतरहाट में ये चौराहा दिखेगा। यहाँ से एक रास्ता है उधर जो कि प्रभात विहार, पलामू डाक बंगला और अरुणोदय अतिथि गृह के तरफ जाता है, फॉरेस्ट गेस्ट हाउस के तरफ जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर आपको बोर्ड दिख रहा है होगा ये है। तो हमने अपना होटल ले लिया, उधर ले लिया, बट अभी वीडियो नहीं बनाया होटल का। आपको होटल का वीडियो दिखाऊंगा। चार लोगों का अभी हमने बहुत ही बजट पे ख़रीदा है, नौ सौ में मिला है हमें एक दिन के रेंट का नौ सौ। और ये चौराहा,
तो Sunrise Point यहाँ पे लेफ़्ट राइट में है और लेफ्ट में है यहाँ का रेसिडेंशियल स्कूल।
और ये चौराहा है, आप एक बार देख लें।
और यही नेतरहाट का मेन मार्केट भी है।
तो यहाँ पे ये चौदह पॉइंट्स है जो कि इम्पोर्टेंट प्लेस है नेतरहाट के। तो इन्हीं सब प्लेसों इन्हीं सब प्लेसेस को हम कवर करेंगे।
हम यहाँ से निकल रहे हैं, अभिमन्यु कहाँ लेके जाता है हमें वो देखते हैं। अब कुछ नहीं बोलेंगे इससे। यहाँ पे ये जो बागान देख रहे हैं वो नाशपाती के हैं, मतलब ये झाड़ियों के पीछे जो पेड़ देख रहे हैं वो वो नाशपाती के पेड़ हैं, बट अभी नाशपाती उगे नहीं है। ये नाशपाती का बागान वैसे ये है नहीं, बागान यहाँ से तीन पॉइंट सात किलोमीटर आगे है, बट यहाँ भी नाशपाती उगे हुए हैं, इसीलिए हमने आपको दिखा दिया है। अब हम नाशपाती बागान तो जाएंगे नहीं, स्पेशली बस पेड़ देखने के लिए।
यहाँ पे देख सकते हैं इको विकास समिति नेतरहाट लातेहार, प्राकृतिक की गोद में रात्रि विश्राम हेतु कैंपिंग टेंट। और ये है आपके डैम वाले रोड में। और यहाँ पे देख सकते हैं आप कैंपिंग हो रही है, उधर कैंप लगे हुए हैं around one two three four five six seven eight eight nine camps लगे हुए हैं यहाँ पे अंदर। और सामने टेबल और कुर्सियाँ रखी हुई हैं, बहुत ही इंजॉय कर सकते हैं आप। फैमिली के साथ आए, फैमिली के साथ से ज़्यादा यार कपल और फ्रेंड्स के साथ आए, मज़ा आएगा। तुम ले लिया है, अदरवाइज़ हम यहाँ पे ट्राई ज़रूर करते हैं, मज़ा आता है यार। अभी हम चलते हैं, अभी हमें जाना है डैम, टाइम हो चुका है, तीन साढ़े तीन बजने वाला है। सनसेट भी देखना है, सनसेट इसके ऑपोजिट डायरेक्शन में है तो हमें वहाँ भी जाना पड़ेगा, तो इसीलिए अभी हम चलते हैं डैम लेक। यहाँ से निकल चुके हैं और इधर देखिए बहुत ही सीधे सीधे से पेड़ है ये।
अभी हम डैम के पास आ चुके हैं। यहाँ पे टूरिज्म के नाम पे इन्होंने कुछ नहीं किया अभी तक। ठीक ठाक सा डैम है, इसको भी चाहे तो सजा सकते थे। अभी शायद उधर काम कंस्ट्रक्शन चल रही है, आपको दिखेगा उधर कंस्ट्रक्शन चल रहा है, वो हो जाने के बाद शायद कुछ इम्प्रूवमेंट हो, बट अभी तक तो यहाँ पे ऐसे टूरिज्म के नाम।
वापस घूम जाए और आगे क्या है?
हाँ नहीं, घुमा घुमा बस यही तक। हाँ तो यही है नेतरहाट डैम।
उधर अभी डेवलपमेंट कंस्ट्रक्शन चल रही है, आप देख सकते हैं।
और अभी हम जा रहे हैं कोयल व्यू पॉइंट, वहाँ जाके दिखाएंगे आपको कैसा है।
यहाँ पे आप कैंपिंग काफ़ी जगह पे कर सकते हैं, यहाँ भी कैंप लगे हुए हैं, टेंट ऑन रेंट, मस्त यार, कहीं भी यहाँ पे कैंपिंग करो आप, मज़ा आ जाएगा। कोयल दिखता है अभी?
कोयल दी जाता है।
अच्छा, और वो है कोयल व्यू पॉइंट। तो अभी हम जा रहे हैं कोयल व्यू पॉइंट के पास में, आपको दिखाते हैं। अगर कोयल दिखा, कोयल व्यू पॉइंट है मतलब कोयल हमेशा ही दिखना चाहिए। नहीं यार, अब ऐसा तो है नहीं, हिमालय व्यू पॉइंट होता है तो हमेशा हिमालय तो नहीं दिख पाएगा, अगर बीच में बादल आ गए, फॉगी वेदर हो गया।
कोयल व्यू पॉइंट में हमें कोई कोयल तो नहीं मिला, बट यार यहाँ का व्यू बहुत ही प्यारा है। थोड़ी सी दूर में नदियाँ हैं, बट आपको दिख नहीं रही होगी।
तो ये था koel view point, but we couldn't see any koel here. तो अभी हम चलते हैं लेक, हाँ लेक तो हो गया वो, तो अभी हम आगे जाएंगे और उसके बाद फॉल्स है, दोनों जो फॉल है वहाँ पे हम जाएंगे। तो अभी हम चलते हैं।
आ चुके हैं अपर घाघरी फॉल, जो कि यहाँ से अराउंड सौ सौ मीटर है। सड़क से आपको सौ मीटर मिलेगी। बहुत ही पतली सी सड़क है, बट बाइक और कार्स आराम से आ सकती हैं। चलो।
अच्छा पता नहीं।
और ये बहुत ही छोटा सा झरना है, बट हाँ सही है।
लगा सकते हैं।
यहाँ छोटा सा स्विमिंग पूल बना हुआ है, आप चाहें तो नहा सकते हैं यहाँ पे आके, लग बट नहाइएगा नहीं, कीचड़ लग जाएगा। भले ये छोटा सा है झरना, बट यार नेचर जो है वो बहुत प्यारा है। तो एक बार ज़रूर आप लोग को आना बनता है, आप लोग ज़रूर आइएगा यहाँ पे।
कौन है यार, कौन है, कहाँ से आते हैं ये सब?
रास्ते में आपको बंदर दिख जाएंगे, और ये बंदर के भाई बड़े भैया यहाँ पे हैं, अच्छा बंदर के सरदार।
ए
और ये यहाँ झरना है, मैं आपको बिल्कुल पास से दिखा रहा हूँ यार। और ये देखो, मैंने आपके लिए कैसी ऊंचाई से नीचे कूद के आया हूँ। आप तो अब हम चलते हैं यहाँ से। ये अपर घाघरी है, उसके बाद एक लोअर घाघरी है, और आज हमें सनसेट पॉइंट देखना है। तो इसके बाद हम दो और पॉइंट में जाएंगे। इसके पीछे नाशपाती का बागान, और जहाँ पे हमने बाइक पार्किंग की है अपना अपर घाघरी फॉल के पास, वहाँ पे कुछ बच्चे डांस कर रहे हैं और अभी डांस करना बंद कर दिया, तो नृत्य संगीत चल रहा है यहाँ पे।
जा रहे हैं, अपर घाघरी हो गया, अब लोअर घाघरी चलते हैं और वहाँ से सनसेट व्यू पॉइंट जाएंगे। उसके बाद हम चलेंगे अपने होटल पे। जाने वाले थे और यहाँ पे लिखा हुआ है, पास में एक बोर्ड है, वहाँ पे लिखा हुआ है लोअर घाघरी, बट यहाँ पे लिखा हुआ है कोर क्षेत्र प्रवेश वर्जित। सकते हैं आप यहाँ पे कोर क्षेत्र अनाधिकार प्रवेश वर्जित, आदेश अनुसार उप निदेशक। और ये यहाँ पे गेट लगा हुआ है, तो इसके आगे जाना मना है। तो हम यहाँ से रिटर्न हो रहे हैं। रास्ता मिलता है लोअर घाघरी जाने का तब जाएंगे, नहीं तो फिर हम सीधे सनसेट नाशपाती के बागान में।
और अभी हम हैं नाशपाती
और नाशपाती का फल आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये बहुत ही छोटे छोटे से है फिलहाल।
और यहाँ का जो वेदर है वो नाशपाती के लिए बहुत ही उपयुक्त माना जाता है। और उन्नीस सौ निन्यानवे में यहाँ पे साढ़े चार सौ एकड़ में नाशपाती के पौधे बोए गए थे।
कितना दूर है बाबू सनसेट पॉइंट? छः किलोमीटर यहाँ से। हाँ भाई छः किलोमीटर।
हाँ, उसमें तो दिखा रहा है मेरे मोबाइल में।
चलो चलो चलो। और ये लकड़ियों का बहुत अच्छा सा सुंदर सा इन्होंने घेरा बनाया है। बाड़ा और सनसेट पॉइंट पाँच किलोमीटर है। झूठा कहीं मैं झूठ बोल रहा था।
गंदे गंदे रास्ते से होते हुए आए हम सनसेट पॉइंट पे। तो गूगल पे आप गांव पे भरोसा मत कीजिएगा।
छोटे छोटे जगहों के लिए गूगल। अब हम लोग एकदम पास में लगाएंगे ना।
और अभी हम मग्नोलिया सनसेट व्यू पॉइंट पहुंच चुके हैं। तो अब बात आती है ये कि यहाँ का नाम मग्नोलियन सनसेट व्यू पॉइंट क्यों पड़ा। तो वो कहानी दी हुई है यहाँ पे। प्रेम और वीरा का अनोखा दास्तां बयां करती है ये। कहते हैं कि मग्नोलिया जो कि एक अंग्रेज़ ऑफिसर की बेटी थी, उसको यहाँ के स्थानीय चरवाहे से प्यार हो जाता है।
और जब ये बात मंगोलिया के पिता को पता चलता है
तो वो चरवाहे को अपनी बेटी से दूर जाने के लिए बोलता है और जब चरवाहा नहीं मानता है तो वो उसकी हत्या करवा देता है। इसी वीरा मग्नोलिया ने अपने घोड़े से कूद के यहाँ पे अपनी जान दे दी।
बहुत सारे खेलने के झूले, सारे बच्चों के खेलने के चीज़ें मिल जाएंगे आपको।
मंगोलिया सनसेट पॉइंट पड़ा।
बहुत सारे बच्चे आए हुए हैं स्कूल के यहाँ पे। And here are some selfie points too. ये घोड़ा है बट मोर और लेस ये गधे की तरह दिख रहा है। अगर मेरा दोस्त कोई जानवर होता तो बिल्कुल इसकी तरह दिखता, गधे की तरह। अभिमन्यु। और एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहूँगा, अकॉर्डिंग टू मी I मतलब I hope कि they are the guy, मतलब जिन्होंने यहाँ से सुसाइड किया था।
तो यही है वो प्रेमी युगल, और ये है डेप्थ जहाँ से इन्होंने कूद के अपनी जान दी थी। और ये उसी घोड़े का स्टैचू है जिससे उसने कूद के जान दी थी। प्यारा सा ब्यूटीफुल सा सनसेट, ठीक है।
मैंने पूरी वीडियो ली है सनसेट की और सनसेट होने वाला है, ऑलमोस्ट हो ही चुका है, पाँच मिनट और लगेंगे सनसेट होने में।
Lit this town like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like.
और अब मैं यहाँ से आपको अपने होटल लेके चलता हूँ। हमने अपना जो रूम लिया था वो लिया था आसरा गेस्ट हाउस में। You can say it as a home stay. और आप देख सकते हैं हमारा रूम ऊपर है और ये भी पार्ट है होटल या गेस्ट हाउस का, और ये भी है। तो अभी मैं आपको ऊपर चल के दिखाता हूँ अपना रूम। बाइक्स हमारी यहाँ पे पार्क है और ये है अपना रूम। लाइट गया हुआ है अभी, टीवी नहीं है यहाँ पे।
सनी कितना टाइम लगेगा?
और बाथरूम है, बाथरूम बहुत अच्छा स्पीशियस है, बड़ा सा है, सही है।
ठीक है, करो करो।
सही पे सही प्राइस पे मिल गया। चार लोग हम स्टे किए थे और वो नाइन हंड्रेड में मिल गया। इसके अलावा यहाँ पे इसके इधर है एक, वो इससे थोड़ा सा सस्ता है। हाँ, भगवती है शायद, भगवती गेस्ट हाउस है। उसके बाद इधर है सनव्यू होटल, सनव्यू, हाँ हाँ सनव्यू है। उससे पहले एक होटल है और इधर होटल प्रभात है पास में, जहाँ पे सनव्यू सन सनराइज पॉइंट है। तो वहाँ का होटल का प्राइस है around sorry three thousand plus G S T rate है उसका। और उसके नीचे ही टेंट हाउसेस है जहाँ पे आप
आप देख सकते हैं मेरी अगली आने वाली वीडियो में।
और उसके आगे भी है होटल प्रभात का ही एरिया है, वहाँ पे आपको अठारह सौ प्लस जी एस टी पे आपको वहाँ पे होटल मिल जाएगा। और तो बहुत ही गिने चुने होटल्स हैं यहाँ पे, अराउंड अगर हाथ पे गिनो तो वो शायद दस होंगे। और होम स्टे यहाँ पे मतलब लोगों के घर थे, उन्हीं को उन्होंने बड़ा कर दिया थोड़ा और रिस्ट के रहने के लिए बना दिया है, तो ऐसे किया है। होटल प्रभात बहुत ही अच्छा है, लोकेशन है वो। और होटल प्रभात से आप डायरेक्ट आप वहाँ पे बालकनी पे जाके अपना सनव्यू सनव्यू देख सकते हैं। आपको पर्सनली सनव्यू पॉइंट पे जाने की ज़रूरत नहीं। सनव्यू पॉइंट से बस अराउंड होटल प्रभात से उतरे तीस चालीस मीटर दूर ही आपका सनव्यू पॉइंट है। तो बहुत सारे लोग छत से जाके और अपने बालकनी से जाके ही सनव्यू देख रहे थे। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो यार, प्लीज़ करके रखो भाई, पैर पकड़ेंगे कर दो यार।